आज ये पहला एपिसोड आपके साथ मैं शेयर कर रही हूँ जो कि dieting के लिए है। आप dieting कर रहे हो और कुछ अच्छा टेस्टी भी खाना चाहते हो जो हेल्थ के लिए बहुत अच्छा हो, तो आज की लंच थाली ना आपके लिए बेस्ट है। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर से देखिएगा, बनाइएगा ज़रूर। वीडियो को आप सेव करके रखिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ, रिलेटिव्स के साथ इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। जो जो dieting कर रहे हैं ना उनके लिए ये बेस्ट है। तो आज मैं भरवा करेले बना रही हूँ, साथ में मूंग की दाल और साथ में ओट्स की रोटी बनाऊंगी, जो Dietician की सलाह से ये पूरी रोटी मैं खाना मैं पूरा बना रही हूँ। तो यहाँ सबसे पहले करेले को क्या करेंगे, काट के साइड से किनारे काट लिए मैंने और इसको छील लेंगे। छीलने के बाद इसको हम चीरा लगाएंगे, क्योंकि भरवा करेले बना रहे हैं ना, तो इसको एक चीरा लगा लें आप पूरा, और अंदर जो बीज वगैरह रहते हैं ना ये सब आप निकाल लें ताकि हम इसके ना स्टफ़ करेले बना सकें। और ये इतने टेस्टी बनते हैं ना कि बच्चे, इवन मेरे बच्चों को भी ये बहुत पसंद आए करेले, बिल्कुल कड़वे नहीं लगते खाने में। तो ये पूरा अंदर का निकाल लें बीज। उसके बाद एक गिलास पानी मैंने कढ़ाई में रख दिया गर्म होने के लिए और इसके ऊपर छन्नी रख के इनको हमें स्टीम करना है। हम कोई फ्राई नहीं करने वाले हैं इसे, हम स्टीम करके पकाएंगे। तो इसको लगभग आठ से दस मिनट लग जाता है स्टीम होने में, अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे ये। तो आप चेक कर पाओगे आठ से दस मिनट के बीच में ही ना ये हो जाएंगे सॉफ्ट। तो आप चेक कर लीजिएगा, कलर भी चेंज हो जाएगा और चम्मच से आप जब दबा के देखोगे ना तो ये अच्छे से टूटेंगे, सॉफ्ट हो जाएंगे। तो मतलब करेले जो है डन है, इनको निकाल लेंगे और इनको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तब तक चलिए एक मसाला तैयार कर लेते हैं, जिसके लिए यहाँ पे दो चम्मच जितनी मैंने रोस्टेड चना दाल ली है, जिसको भजी दाल कहते हैं। थोड़ा सा सांभर मसाला, थोड़ा सा मैंने इसमें आमचूर डाल दिया है, कश्मीरी लाल मिर्ची एक चम्मच जितनी, खड़ा धनिया एक छोटा चम्मच ही मैंने डाला है, थोड़ी सी एक चुटकी हींग डाल दी है, हल्दी वन फोर टी स्पून, धनिया पाउडर आधा चम्मच लिया है यहाँ पे मैंने, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग आप डाल दीजिएगा, मसाले जितना नमक। और इसमें बस इसको पीसना है हमें दरदरा सा। ये देखिए मिक्सचर हमारा तैयार हो चुका है। अब कढ़ाई में आधा चम्मच गाय वाला घी यूज़ करेंगे, गाय का शुद्ध घी यूज़ कीजिएगा। dieting कर रहे हो तो आपको ये वाला घी यूज़ करना है। आधा चम्मच जीरा डाल दीजिएगा। उसके बाद एक बड़ा प्याज बारीक कटा हुआ प्याज को हमें भूनना है। तो बस आधे चम्मच घी में ही हमें ये मसाला जो है, स्टफिंग जो है करेले की, वो रेडी करना है। तो आज की रेसिपी इतनी healthy है ना, मैं आपको क्या बताऊँ। बहुत ही कम घी का इस्तेमाल कीजिएगा। और मुझे Dietician ने बोला था गाय के घी का ही यूज़ करना है, घर वाला जो हम बनाते हैं ना भैंस वाले दूध का घी, वो मत यूज़ कीजिएगा, उन्होंने ऐसे बताया था मुझे। प्याज थोड़ा सा भुन गया, उसके बाद लहसुन अदरक कुटी हुई मैंने डाल दी, लगभग दस बारह कली लहसुन की और आधा इंच अदरक का टुकड़ा, या फिर अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा आप कर सकते हो लहसुन अदरक। थोड़ा सा भुनने के बाद एक बड़ा सा टमाटर बारीक कटा हुआ इसमें डाल देंगे और एक मिनट हम इसको और चला देंगे। बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है टमाटर को, हमें थोड़ा सा ही सॉफ्ट हो जाएगा ना। उसके बाद ये जो मसाला हमने बना के रखा था ना, और इसको मिक्सअप कर देंगे। बस मिक्सअप करते हुए एक से डेढ़ मिनट आप भून लीजिएगा मसाले के साथ। ये अच्छे से स्टफिंग जो है बाइंड हो जाती है, कुछ इस तरह से मसाला तैयार हो जाता है। आ, गैस को कर लीजिएगा बंद, बारीक कटे हुए हरे धनिए लास्ट में डाल देंगे। और ये स्टफिंग जो है करेले की बहुत टेस्टी बनती है, ट्राई ज़रूर से कीजिएगा इसे।
तो स्टफिंग को भी ठंडा होने देते, तब तक दाल बना लेते थे। यहाँ पे पीली मूंग की दाल एक कप जितनी मैंने वॉश करके पंद्रह मिनट पहले ही सोक करके रखी थी, कुकर में डाल दिया। उसी के साथ पानी डाल देंगे जितना दाल को बनाने के लिए हम पानी यूज़ करते हैं। साथ ही एक बड़ा सा टमाटर मिक्सर में पीसा हुआ या फिर दो मीडियम साइज़ के आप डाल दीजिएगा। हल्दी जस्ट थोड़ी सी वन फोर टी स्पून जितनी नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल दें, अच्छे से हिला दें और कुकर का ढक्कन लगा के बस एक ही सीटी आप तेज़ आंच पे लगा दीजिएगा। पीली मूंग की दाल अब बहुत जल्दी से सॉफ्ट हो जाती है, ज़्यादा मत पकाइएगा। तो जब तक दाल पक रही यहाँ पे आटा रेडी करेंगे तो यहाँ पे एक कटोरी मैंने ओट्स लिए, ये प्लेन ओट्स हैं, इनको पीस लिया, इसका पाउडर बना लिया, मतलब ओट्स का ही आटा बन गया। यहाँ पे एक सीटी लग गई, मैंने गैस को बंद कर दिया है। अब ये आटा जो है बोल में निकाल देंगे, इसी के साथ एक कटोरी गेहूं का आटा भी हम इसमें मिक्स कर देंगे। तो ये एक कटोरी ओट्स, एक कटोरी गेहूं का आटा, ये दोनों को अच्छे से मिक्स करते हुए पानी डालते हुए इसका नॉर्मली हम आटा गूंदेंगे, जैसे हम रोटी का आटा लगाते हैं। आप अगर आप रोटी में नमक वगैरह डालते हो तो आप डाल सकते हो, मैं नहीं डालती हूँ रोटी, ऐसे ही बनाती हूँ, नमक नहीं डालती हूँ, ना ही मैं उसमें कुछ घी वगैरह डालती हूँ। अब रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे 10-15 मिनट के लिए, तब तक चलिए करेले ठंडे हो गए, स्टफिंग भी ठंडी हो चुकी है, तो इसको हम भर देंगे इसमें। तो अच्छे से दबा के भरेंगे मसाला, ताकि ये जो करेले हैं ना बहुत टेस्टी लगते हैं यार, आप इसको बनाइएगा ज़रूर, मेरे घर में सबको बहुत पसंद आया। और इसको ना कुछ इस तरह से धागे से आप बांध दीजिएगा, ताकि जब हम इसको थोड़ा सा सेकें ना तो ये खुले बिल्कुल भी ना, स्टफिंग इसकी बाहर बिल्कुल भी ना आए। तो मैंने क्या किया, धागे को इस तरह से नॉर्मली हम नहीं खींचते हैं, तो जैसे ही मैंने खींचा तो करेला जो है ना थोड़ा सा क्रैक हो गया, क्योंकि करेला जो तो भाप में पका हुआ था, सॉफ्ट था ऑलरेडी। तो इसको मैं रख देती हूँ, दूसरा भी आपको दिखा देती हूँ बना के। तो दूसरा जो मैंने पैक किया तो फिर मैंने कैंची से ही धागे को कट की। आदत रहती है ना ऐसे खींच के तोड़ने की <laughs> धागे को, हम वैसे कर लिया था मैंने। अब इसको अच्छे से मैंने बाइंड कर लिया। तो सारे करेले ना इसी तरह से आप रेडी कर लीजिएगा, स्टफिंग अच्छे से भरिएगा इसमें। और चलिए अब इसको सेक लेते हैं। तो आधा चम्मच ही शुद्ध घी गाय वाला ही लेना है
और हल्का सा ही घी जैसे गर्म हो जाए तो ये करेले के पीसेस आप इसमें डाल दीजिएगा। सारे पीसेस इस तरह से आप डाल दें और बस ढककर इसको हम एक मिनट पकाएंगे। फिर वापस से आप टर्न कर लीजिएगा एक मिनट के बाद और टर्न करने के बाद वापस से और एक मिनट इसको सेक लीजिएगा। अच्छा सा करेले के ऊपर ना कलर आ जाएगा, रोस्ट हो जाएंगे करेले। भाप पे तो ऑलरेडी पके हुए हैं, सॉफ्ट हैं, लेकिन थोड़ी सी रोस्टिंग हो जाती है ना तो टेस्ट में भी बढ़िया लगते हैं।
और वापस से मैंने ढक लिया और बस ये हमारे करेले जो है बिल्कुल रेडी हैं। आप देख पा रहे होंगे अच्छा सा कलर इन पे आ चुका है ना, वो मस्त लगते सिके हुए। तो करेले बिल्कुल तैयार है। चलिए दाल देख लेते हैं। दाल का कुकर भी ठंडा हो चुका है, इसको मैं खोल लेती हूँ। और दाल अच्छे से गल चुकी है हमारी, जस्ट एक ही सीटी मैंने लगाई थी और गाढ़ी इतनी मुझे चाहिए। अगर आपको पतली चाहिए तो थोड़ा सा पानी ऐड करके उसको बॉईल कर लीजिएगा। या आधा चम्मच ही मैंने घी लिया है। घी जब तक गर्म हो रहा है इसमें मसाले डाल देंगे। मैं थोड़ा सा सांभर मसाला, लाल मिर्ची और आमचूर इसमें डाल रही हूँ। आज मेरे पास गरम मसाला जो था ना वो ख़त्म था, तो उसकी जगह सांभर मसाले का इस्तेमाल कर रही हूँ। बारीक कटे हुए हरे धनिया ऊपर से डाल दिए। घी गर्म हो गया, इसमें एक छोटा चम्मच जीरे का डाल दें, एक चुटकी जितनी हींग डाल दें और दो हरी मिर्ची स्लिट की हुई या फिर लाल मिर्ची भी आप इसमें डाल सकते हो तड़के में। बस ये तड़का बिल्कुल तैयार है, सिंपल सा तड़का। और इसको डाल दीजिएगा मसाले के ऊपर से।
बहुत ही कम मतलब घी का इस्तेमाल किया है मैंने दाल में और ये दाल ना बन के बिल्कुल तैयार है। बहुत प्यारी बनती है, टेस्टी, सिंपल और healthy सी है। आटे ने रेस्ट कर लिया, थोड़ा सा घी लगा के आप इसको मसल लें, लोई तोड़ लें जितनी आपको रोटी की साइज़ चाहिए और जिस तरह नॉर्मल हम रोटी बनाते हैं उसी तरह से आप बना लीजिएगा। छोटी सी रोटी बना ली, बीच में घी लगा लिया, इसको पैक कर लिया। जैसे मैं हमेशा बनाती हूँ ना रोटी, बस उसी तरह से आपको दिखा रही हूँ मैं। और सूखा गेहूं का आटा लगा के इसको बेल लेंगे तो घर में ना मतलब बच्चों को तो बिल्कुल भी पता नहीं चला कि इसमें ओट्स डला हुआ है। हल्का सा कलर चेंज लगता है रोटी का, लेकिन खाने में ना अच्छी लगती है, बिल्कुल भी आपको अलग से नहीं लगेगा या ऐसे लगेगा कि यार अच्छी नहीं है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, बढ़िया ही लगती है और बहुत healthy है। तो इस रोटी को आप ट्राई ज़रूर से कीजिएगा अगर dieting कर रहे हो तो, ओट्स और गेहूँ के आटे मिक्स रोटी। तो आज की रेसिपी कैसे लगी है, पसंद आई तो शेयर ज़रूर करें। Thanks for watching.